Hello guys, welcome to the S T news series, जिसमें आपको देता हूं मैं हॉलीवुड और सुपर हीरो मूवीज और सुपर हीरो टीवी सीरीज से रिलेटेड सारे न्यूज़। तो आज भी मैं आपके लिए मार्वल, डीसी और कई हॉलीवुड मूवीज से रिलेटेड बहुत सी ब्रेकिंग अपडेट लेकर आया हूं, जो आप सुनोगे तो कहोगे क्या अपडेट है। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। तो जब दो हज़ार उन्नीस में जोकर मूवी रिलीज़ हुई थी और इतनी बड़ी सक्सेस साबित हुई थी, वन मिलियन डॉलर्स का कलेक्शन करा था, तो सही फैंस का ये क्वेश्चन था कि क्या कभी डीसी इसका पार्ट टू बनाएगा। इसके बाद मैंने कुछ टाइम पहले ये भी कवर करा था कि जोकर का सेकंड पार्ट आ सकता है, और अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ऑफिशियली कुछ हद तक कंफर्म हो गया है कि जोकर का सीक्वल आने वाला है। फिलहाल जो मैं रिपोर्ट बता रहा हूँ वो रिपोर्ट दी है the Hollywood reporter ने। अब ये बहुत ही बड़ी मीडिया वेबसाइट है जो सुपर हीरो मूवी से रिलेटेड बहुत सी इंटरेस्टिंग अपडेट देती है, जो ज़्यादातर सही साबित होती हैं। तो उनकी तरफ से ये रिपोर्ट दी गई है कि टॉड फिलिप्स को जोकर टू मूवी के लिए दोबारा से रिटर्न लाया जा रहा है और वो इस मूवी को को राइट भी करने वाले हैं, साथ ही इस मूवी को वो डायरेक्ट भी करेंगे ही। ये न्यूज़ कहीं ना कहीं या मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट कंफर्म है कि जोकर का सीक्वल बनना है और इस मूवी को टॉड फिलिप्स ही संभालने वाले हैं। शायद आप सबको पता लग गई होगी कि aaron taylor johnson यानी कि एमसीयू के क्विकसिल्वर अब सोनी के यूनिवर्स के, सोनी के मार्वल के यूनिवर्स के Kraven The Hunter बनने वाले हैं। ये न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा सरप्राइजिंग थी। फिलहाल इस मूवी को लेकर और भी इंटरेस्टिंग अपडेट निकल के आई है कि जैसे कि ये मूवी तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को रिलीज़ होगी और साथ ही इस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं डायरेक्टर जेसी चैंडोर। अगर आपको डायरेक्टर जेसी चैंडोर के बारे में नहीं पता है तो बता दूं कि वो इससे पहले बेन एफ्लेक की ट्रिपल फ्रंटियर मूवी बना चुके हैं, जो मेरे को तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मूवी लगी थी, काफ़ी अच्छी मूवी थी। फिलहाल Kraven the Hunter movie को लेकर एक और फैक्ट ये आया है कि aaron taylor johnson को ये रोल मिलने से पहले, यानी कि Kraven The Hunter का रोल मिलने से पहले John David Washington, Keanu Reeves, Brad Pitt और एडम ड्राइवर को भी अप्रोच किया गया था इस रोल में कास्ट करने के लिए, लेकिन चारों एक्टरों ने इस रोल को मना कर दिया था, रिफ्यूज़ कर दिया था। तब जाकर aaron taylor johnson को ये रोल मिला है। तो देखते हैं कि एमसीयू के क्विकसिल्वर यानी कि aaron taylor johnson किस तरह से परफॉर्मेंस दे पाते हैं इस मूवी में और वो उनका सामना किस तरह से होगा सोनी के स्पाइडरमैन से, जो सोनी का स्पाइडरमैन शायद टॉम हॉलैंड हो या और कोई हो, वो भी बात अलग ही होगी। तो देखते हैं क्या होता है आगे। तो बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अब बात करें इटर्नल्स की ट्रेलर की, तो इटर्नल्स का ट्रेलर अभी चार से पाँच दिन पहले रिलीज़ हुआ था और इस ट्रेलर ने बहुत ही बड़े बड़े रिकॉर्ड तोड़े हैं। तो रिकॉर्ड की बात किया तो इस ट्रेलर को चौबीस घंटे के अंदर सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सतहत्तर मिलियन यानी कि सतहत्तर मिलियन व्यूज़ मिले थे, जो फिलहाल कई एमसीयू की मूवीज़ के ट्रेलर से कहीं ज़्यादा था। फिलहाल इटर्नल्स के ट्रेलर ने रिकॉर्ड तोड़ा था ब्लैक विडो के ट्रेलर का, जिसको चौबीस घंटे के अंदर सत्तर मिलियन व्यूज़ मिले थे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस मूवी की फ़ैन फॉलोइंग बहुत ही ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि हर मूवी से मार्वल की हर मूवी की फ़ैन फॉलोइंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इटर्नल्स जैसी मूवीज़ के लिए फ़ैन फॉलोइंग बढ़ना बहुत ही बड़ी बात है। तो देखते हैं कि ये मूवी कैसे आती है। तो बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। तो ST NewsSeries के पिछले एपिसोड में जैसे मैंने आपको बताया था कि हॉलीवुड में एक और बड़ी डील होने वाली है अमेज़न और एमजीएम के बीच में, इन दोनों के बीच में डील चल रही थी। तो गाइस अब ये फाइनली अपडेट मिल चुकी है कि ये डील फाइनली कंफर्म हो चुकी है और अमेज़न ने एमजीएम को finally eight point four five billion dollars की रकम में खरीद लिया है। फिलहाल ये इतनी बड़ी डील भी नहीं है, लेकिन ये डील अमेज़न के लिए बहुत ही बढ़िया साबित हो सकती है, क्योंकि इस डील के कंप्लीट हो जाने के बाद अमेजॉन के पास जेम्स बॉन्ड के राइट्स आ जाएंगे और एक तरह से जेम्स बॉन्ड की सभी मूवीज़ अब प्राइम वीडियो पर आ जाएंगी, जो कि अगेन प्राइम वीडियो के लिए बहुत बड़ी बात होगी। तो ओवरऑल जो डील हो रही है वो सभी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म को ध्यान में रखकर हो रही हैं। अब डील की बात हो ही रही है तो अभी एक और बड़ी डील हुई है। अब ये किसी कंपनी के बीच में डील नहीं हुई है, ये डील हुई है वांडा विजन की जो राइटर हैं जैक स्कैफर। तो जो वांडा विजन की जो राइटर हैं जैक स्कैफर, उन्होंने मार्वल स्टूडियोज़ के साथ बहुत बढ़िया डील करी है। तो मार्वल स्टूडियोज़ और राइटर जैक स्कैफर के बीच में तीन इयर्स की डील हुई है, जिसमें अब इस डील के अकॉर्डिंग तीन इयर्स के लिए जैक स्कैफर अब मार्वल स्टूडियोज़ के लिए काम करेंगी। जो उनकी डिज्नी प्लस के लिए सीरीज़ आने वाली है उनको ही लिखेंगी, उनका स्क्रीन प्ले लिखेंगी। फिलहाल इससे पहले जैक स्कैफर ने ब्लैक विडो, इटर्नल्स और अभी हाल ही में वांडा विजन के लिए वांडा विजन को को राइट करा था, जिसकी राइटिंग सभी फैंस को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, क्योंकि ये शो एक ऐसा था जिसकी लास्ट एपिसोड तक किसी को भी नहीं पता था कि क्या होने वाला है। तो राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये अभी तक का बेस्ट शो माना जा सकता है मार्वल के लिए। तो इसमें तो कोई शक नहीं है, जैक स्कैफर एक बहुत ही बढ़िया राइटर हैं और तीन साल के लिए अब मार्वल ने उनको बुक कर लिया है। तो देखते हैं कि आने वाले टाइम में वो कैसा कैसा कंटेंट क्रिएट कर पाती हैं। फिलहाल वांडा विजन की बात हो रही है जिसमें हमारी एलिजाबेथ ओल्सन देखी थी। फिलहाल उनकी एक और न्यू टीवी सीरीज आने वाली है। अब आप ये मत सोच लेना कि ये टीवी सीरीज कोई मार्वल के लिए होगी, ये सीरीज होने वाली है एच बी ओ मैक्स के लिए, यानी कि जो डिज्नी प्लस का जो सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है अभी एच बी ओ मैक्स, उसके लिए अब एलिजाबेथ ओल्सन काम करने वाली है। और उनकी एक न्यू टीवी सीरीज आने वाली है जिसका नाम है लव एंड डेथ। फिलहाल इस सीरीज की कास्टिंग में जेसी प्लीमॉन्स का भी नाम जुड़ चुका है, जो कि हॉलीवुड के क्रिटिकल अक्लेम एक्टर हैं। फिलहाल ये सीरीज क्राइम ड्रामा होने वाली है जिसमें एक वुमेन अपने साथी दोस्त को एक्स यानी कि कुल्हाड़ी से मार देती है। <laughs> अब एलिजाबेथ ओल्सन ऐसा रोल प्ले करेंगी तो समझ जाओ कि क्या परफॉर्मेंस देंगी वो। तो इस सीरीज़ के लिए मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। हॉलीवुड में आजकल वाकई में डील का बहुत ही चलन चल गया है। तो अभी एक और डील हुई है और ये डील हुई है रॉबर्ट पैटिंसन और वार्नर ब्रोस के बीच में। अब ये डील क्या है, इस डील के बारे में आपको बता दे रहा हूँ। तो वार्नर ब्रोस ने रॉबर्ट पैटिंसन के साथ एक ऐसी डील करी है जिसमें वो आने वाले टाइम में जितने भी प्रोजेक्ट करेंगे, चाहे वो उस मूवी में काम कर रहे हों या उस मूवी में एज प्रोड्यूसर के तौर पर जुड़े हों या किसी भी तौर पर जुड़े हों, उसको कहीं ना कहीं सपोर्ट करेगा वार्नर ब्रोस। यानी कि उनकी मूवीज़ में, उनकी हर मूवीज़ में अब वार्नर ब्रोस पैसा लगाने वाला है। यानी कि एक तरह से वार्नर ब्रोस अब पूरी तरह से रॉबर्ट पैटिंसन को आने वाले उनके करियर में सपोर्ट करने वाला है फाइनेंशियली, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। फिलहाल इससे पहले जो डायरेक्टर क्रिस्टोफर नोलन है उनके साथ भी वार्नर ब्रोस ने ऐसी डील करी थी। उनकी अभी तक जितनी भी मूवी आई है उनमें वार्नर ब्रोस ने अपना पैसा लगाया है और उससे ज़्यादा पैसा कमाया भी है। फिलहाल ऐसी भी न्यूज़ आई है कि अब क्रिस्टोफर नोलन वार्नर ब्रोस के साथ ये डील तोड़ने वाले हैं और शायद अब वो किसी और प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लें, ऐसा हो सकता है। देखते हैं क्या होता है आगे। तो बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। अब बहुत टाइम से मैंने what if series को लेकर कोई अपडेट नहीं दिया, तो मैं अब अपडेट देने वाला हूँ।
तो जब लोकी टीवी सीरीज खत्म हो जाएगी और जब इसका फाइनल एपिसोड आ जाएगा तब मार्वल की तरफ से what if series को स्टार्ट करा जाएगा और ये सीरीज़ फिलहाल स्टार्ट होने वाली है डिज्नी प्लस के प्लेटफॉर्म पर अगस्त के महीने में, यानी कि जून के बाद ये जुलाई तक जो लोकी की टीवी सीरीज़ चलेगी, उसके बाद जो अगला मंथ आएगा अगस्त, उसमें इस टीवी सीरीज़ के एपिसोड का अनाउंस कर दिया जाएगा। फिलहाल what if series के एपिसोड को लेकर जो पहला एपिसोड होने वाला है उसको लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। तो जो पहला एपिसोड होने वाला है उसमें हमें एजेंट कार्टर और स्टीव रॉजर्स की स्टोरी देखने को मिलेगी कि कैसे उसमें एजेंट कार्टर को सुपर सोल्जर सीरम मिलता है और किस तरह से वो कैप्टन ब्रिटेन बनती हैं। अब ये अपडेट गाइस सच में बहुत ही बड़ी है, इसको जब मैंने पढ़ा था तो मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था आपको बताने के लिए। तो आप सबका क्वेश्चन ये होगा कि स्कॉट डायरेक्शन ने डॉक्टर स्ट्रेंज के पार्ट टू को क्यों छोड़ा, क्योंकि वो एक तरह से अनाउंस हो चुके थे कि वो आने वाली डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं। तो finally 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 true reason निकल चुका है, ट्रू रीज़न सही फैंस को पता लग चुका है कि क्यों स्कॉट डायरेक्शन ने डॉक्टर स्ट्रेंज टू मूवी को छोड़ा था। तो अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ। तो डॉक्टर स्ट्रेंज वन मूवी को डायरेक्ट करने के बाद Scott Derrickson the Black Phone नाम की एक मूवी को बनाना चाहते थे, जिसको वो जो हिल का जो टू थाउजेंड फोर में नॉवेल आया था उसको ये स्टोरी को एडेप्टेशन करना चाह रहे थे, जहाँ से उन्होंने मार्वल स्टूडियो से ये परमिशन मांगी थी कि वो डॉक्टर स्ट्रेंज टू को डायरेक्ट करने से पहले इस मूवी को उनको बनाने दें, इस मूवी को रिलीज़ करने दें, तब जाकर वो डॉक्टर स्ट्रेंज टू पर काम करना स्टार्ट कर दें, जिस पर फिलहाल मार्वल स्टूडियोज़ माना नहीं और वो ये चाहते थे कि सबसे पहले वो डॉक्टर स्ट्रेंज टू मूवी को ख़त्म करें, फिर जाकर वो अगले प्रोजेक्ट पर काम करें। तो इसी मूवी के चलते ही उन्होंने मार्वल स्टूडियो के साथ ये बोला या मार्वल स्टूडियो से ये बोला कि आप अपनी मूवी रख लो, मैं अपनी मूवी रख लेता हूँ और मैं सबसे पहले ये मूवी डायरेक्ट करूँगा। तो गाइस टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में जो the black phone movie आने वाली है उस मूवी के लिए ही स्कॉट डायरेक्शन ने Doctor Strange in the Multiverse of Madness movie छोड़ी थी। इसके अलावा सुपर हीरो मूवीज़ को लेकर कुछ और छोटी छोटी अपडेट हैं जो मैं आपको एक साथ ही कवर कर दे रहा हूं। तो अभी हाल ही में सुसाइड स्क्वाड का एक न्यू लुक पोस्टर रिलीज हुआ है, जिसमें हमें सुसाइड स्क्वाड की पूरी टीम को बीच पर देख सकते हैं, जो फिलहाल बहुत ही औसम लग रहा है। इसके अलावा ब्लैक एडम का एक न्यू सेट पिक हमारे ड्वेन जॉनसन ने अपने इंस्टाग्राम पर रिलीज़ करा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये सेट कितना ज़्यादा बड़ा लग रहा है। इसके अलावा शज़ैम टू मूवी को लेकर ये अपडेट आई है कि जो इसके जो डायरेक्टर हैं डेविड एफ सैंडबर्ग, उन्होंने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि इस मूवी की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। फिलहाल इस अनाउंसमेंट को उन्होंने इस पिक के साथ पोस्ट करा था, जिसमें हम एक कैमरा देख सकते हैं शज़ैम के लोगों के साथ। इसके अलावा टिम मिलर जो डेडपुल वन मूवी के डायरेक्टर हैं, उन्होंने डेडपुल थ्री मूवी को लेकर कुछ स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने ये बोला है कि अगर मार्वल स्टूडियोज़ के अंडर अगर डेडपुल थ्री आर रेटेड नहीं बनती है, अगर पी जी थर्टीन बनती है, तभी सही फैंस को कोई नाराज़गी नहीं होगी, क्योंकि डेडपुल का करेक्टर ही ऐसा है कि भी सही फैंस को बिना आर रेटेड के रेटिंग के भी एंटरटेन करेगा, जो मुझे लगता है कि सही है। फिर भी नहीं, हमें आर रेटेड मूवी चाहिए डेडपुल की। अगर डेडपुल की आर रेटेड मूवी नहीं बनेगी तो फिर किसकी बनेगी। इसके अलावा सीक्रेट इन्वेजन टीवी सीरीज की कास्टिंग में एक और बड़ा नाम जुड़ चुका है। फिलहाल इन एक्टर के बारे में आपको नहीं पता होगा, लेकिन ये हॉलीवुड के बहुत ही जाने पहचाने एक्टर हैं। तो क्रिस्टोफर मैकडोनल्ड को अभी हाल ही में मार्वल की सीक्रेट इन्वेजन टीवी सीरीज में कास्ट किया गया है और इस तरह से इस टीवी सीरीज की कास्टिंग में एक और बड़ा नाम जुड़ चुका है। इसके अलावा ऑस्कर इजाक ने ऑफिशियली मून नाइट को लेकर अपनी पहली अपडेट दी है। तो इंस्टाग्राम पर उन्होंने अपनी एक सेल्फी पोस्ट करी है जिसके बैकग्राउंड में मून नाइट की बहुत सी इमेजेस हैं, बहुत सी कॉमिक आर्ट हैं, जिसके बाद ये कंफर्म हो गया है, ऑफिशियली अब कंफर्म हो गया है कि जो ऑस्कर इजाक हैं वो मून नाइट टीवी सीरीज में मून नाइट का रोल प्ले करने वाले हैं। तो ये तो रही सुपर हीरो मूवी से रिलेटेड अपडेट। अब बढ़ते हैं हॉलीवुड के अदर प्रोजेक्ट को लेकर जो अपडेट आई हैं उनको मैं देने वाला हूं आपको एक साथ। तो पहली अपडेट आ रही है अनचार्टेड मूवी को लेकर। तो इसका फर्स्ट ऑफिशियल लुक रिवील हो चुका है जिसमें हम टॉम हॉलैंड और मार्क वॉलबर्ग को एक साथ देख पा रहे हैं। फिलहाल इसकी एक छोटी सी भी क्लिप भी रिलीज हुई है जो कहीं ना कहीं से लीक हुई है। अब इसका ट्रेलर भी शायद जल्दी आ सकता है। इसके अलावा अनचार्टेड के गेम को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। तो सोनी की तरफ से ऐसे हिंट दिए गए हैं कि आने वाले टाइम में जो अनचार्टेड गेम सीरीज का जो फोर्थ गेम है अनचार्टेड फोर, वो पीसी के लिए आ सकता है। इसके अलावा एक और गेम सीरीज है the last of us. फिलहाल उस गेम सीरीज को लेकर एक टीवी सीरीज बनाई जा रही है जिसका नाम है the last of us. तो इस सीरीज की कास्टिंग में मैरली डेंड्रीज का नाम जुड़ चुका है। अब ये कोई जाना पहचाना नाम शायद आपको ना लग रहा हो, लेकिन last of us game series के फैंस के लिए ये बहुत ही बड़ा नाम है। जो इससे पहले last of us game series आई थी उसमें उन्होंने इस सीरीज के जो ओरिजिनल कैरेक्टर था उसको जो वॉइस दी थी वो ही अब वो उस रोल के लिए कास्ट हो चुकी हैं, यानी कि वो लाइव एक्शन सीरीज में वही रोल प्ले करेंगी जिसके लिए उन्होंने वॉइस दी थी। वैसे आप सैम रैमी को उनकी स्पाइडरमैन सीरीज़ के लिए जानते होंगे, लेकिन वो इससे पहले कई हॉरर मूवी भी डायरेक्ट कर चुके हैं और वो मोस्टली अपनी हॉरर मूवी के लिए पहले जाने जाते थे। तो अब ऐसी न्यूज़ आई है, उनकी तरफ से ऐसे हिंट मिले हैं कि वो इविल डेड सीरीज़ को दोबारा से रिन्यू कर सकते हैं, दोबारा से बना सकते हैं उस सीरीज़ की मूवी को। तो अब सोनी के कैरेक्टर पर बेस्ड एक न्यू गेम आने वाला है जिसका फाइनली ट्रेलर, एक टीजर भी आ चुका है जिसमें ये रिवील हुआ है कि ये गेम बहुत जल्दी रिलीज़ होगा, जो कि प्ले स्टेशन, पीसी, एक्सबॉक्स सभी प्लेटफॉर्म पर एक साथ रिलीज़ होगा। इसके अलावा अभी हाल ही में एक क्वाइट प्लेस रिलीज़ हो चुकी है। तो अब इसके जो स्टार हैं जो इस मूवी में काम कर रहे हैं एमिली ब्लंट और उनके पति जॉन क्रेजेंस्की, उन्होंने ये हिंट दिए हैं कि अगर ये मूवी सक्सेसफुल साबित होती है तो शायद वो इस मूवी का थर्ड पार्ट भी बना सकते हैं। फिलहाल ये अपडेट तो ऑलमोस्ट सभी फैंस को पता लगी गई होगी मनी हाइस्ट के पार्ट फाइव को लेकर। तो इसके पार्ट फाइव की जो अनाउंसमेंट है वो ऑफिशियली हो चुकी है। तो इसका जो पार्ट ए है वो सितंबर के महीने में आने वाला है और जो उसका पार्ट बी है, जो लास्ट पार्ट होगा, वो रिलीज़ होगा दिसंबर के महीने में। तो नेटफ्लिक्स की तरफ से अभी हाल ही में गीक वीक नाम के एक प्लेटफॉर्म को अनाउंस करा गया है जिसमें सात से ग्यारह जून के बीच में बहुत से न्यू न्यू शो के बारे में अनाउंसमेंट हो सकती है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो द विचर ही है। इसके अलावा the Umbrella Academy, the Sandman, the Cupboard show, Lucifer, इन सभी शो के बारे में कुछ बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल सकती हैं। तो ऐसा हो सकता है कि शायद हमें इस शो का यानी कि विचर टू का फर्स्ट लुक भी देखने को इसी टाइम में सात से ग्यारह जून के बीच में देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं कि क्या होता है। तो जॉन विक फोर मूवी को लेकर इंटरेस्टिंग अपडेट आई है। तो जॉन विक फोर मूवी के लिए पॉप स्टार रीना सावायामा को कास्ट किया गया है, जो जॉन विक यानी कि हमारे कियानू रीव्स के opposite as a main lead actress के तौर पर देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा जो विली वोंका की जो ओरिजिन मूवी बनने वाली है उस मूवी की कास्टिंग को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। तो रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो एक्टर टिमोथी कैलेमेट हैं वो शायद विली वोंका के ओरिजिन में विली वोंका का रोल प्ले कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस डायरेक्टर एडम विनगार्ड, जिन्होंने अभी हाल ही में गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग मूवी को डायरेक्ट करा था, उनकी अभी एक न्यू मूवी की अनाउंसमेंट हो चुकी है और इस मूवी का नाम होने वाला है हार्ड कोर। ये एक एक्शन साईफाई मूवी होने वाली है। फिलहाल इस मूवी का राइटर होने वाले हैं रॉबर्ट कर्कमैन। इससे पहले the walking dead और इनविंसिबल सीरीज़ को लिख चुके हैं, तो राइटर भी बहुत ही अच्छा है और डायरेक्टर भी बहुत ही अच्छा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मूवी बहुत ही अच्छी होगी। तो गाइस यही थी आज की सारी अपडेट जो मैंने अभी आपको दी हैं। I hope आपको ये सभी अपडेट पसंद आई होगी और मेरी ये मेहनत पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दें और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसी हॉलीवुड मूवी से रिलेटेड सारी अपडेट लेकर आता रहता हूँ। तो गाइस मैं अंकित मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye.